नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम अध्याय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्नों को हल करते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पहले आंकिक प्रश्न में हमसे पूछा जा रहा है कि 250 एम्पियर प्रति मीटर चुंबकीय तीव्रता के प्रभाव में 10 की घात 5 मीटर क्यूब आयतन तथा आपेक्ष पारगम्यता का मान दिया गया है 1000 युक्त किसी छड़ का चुंबकीय आघूर्ण का मान ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें कैपिटल एम की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, यानी चुंबकीय आघूर्ण का मान ज्ञात करना है। तो इसके लिए फार्मूला होता है M is equal to I into V। I क्या है? I बहने वाली धारा है और V यहाँ पर आयतन है। और इसी फार्मूले की सहायता से हम यहाँ पर कैपिटल M की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ पर क्या-क्या चीजें दी गई हैं उसे सबसे पहले हम नोट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए V की वैल्यू दी गई है और इसका मान हो जाएगा 10 की घात 5 मीटर क्यूब। इस मान को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर और क्या दिया गया है? अब यहाँ पर और क्या दिया गया है? तो देखिए यहाँ पर चुंबकीय तीव्रता की वैल्यू दी गई है और इसका मान हो जाएगा H is equal to 250 ampere प्रति मीटर। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम I की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो इसे कैसे कैलकुलेट करेंगे? देखिए यहाँ पर इसे कैलकुलेट करने के लिए हम फार्मूले का इस्तेमाल करेंगे। देखिए इसके लिए फार्मूला हो जाएगा B is equal to mu zero into H plus I और इसी फार्मूले का इस्तेमाल करके हम I की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से I के लिए फार्मूला हो जाएगा I is equal to B minus mu zero into H और अपॉन में हम लिख देंगे म्यू जीरो। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर B क्या है? B चुंबकीय क्षेत्र है, म्यू जीरो है निर्वात की चुंबकशीलता और H क्या है? चुंबकीय तीव्रता है।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो B की वैल्यू है इसके लिए एक और फार्मूला होता है। कौन सा होता है? तो इसके लिए फार्मूला होता है B is equal to mu into H। Mu क्या है? म्यू यहाँ पर किसी पदार्थ की चुंबकशीलता की वैल्यू है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो म्यू की वैल्यू होती है इसके लिए भी फार्मूला होता है mu is equal to mu R into mu zero. Mu R क्या है? यहाँ पर म्यू आर है किसी पदार्थ की आपेक्षित पारगम्यता। तो यहाँ पर म्यू की जगह पर हम mu R into mu zero लिख देंगे। तो यहाँ से बी की वैल्यू चेंज हो जाएगी और इसका मान हो जाएगा mu R into mu zero into H. अब यहाँ पर देखिए, ये हो जाएगा समीकरण नंबर दो और ये हो जाएगा समीकरण नंबर तीन। अब यहाँ पर बी के स्थान पर हम mu R into mu zero into H की वैल्यू को पुट कर देंगे। तो यहाँ से देखिए, समीकरण दो में जो आई की वैल्यू है इसका मान चेंज हो जाएगा और यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी mu R into mu zero into H minus mu zero into H upon mu zero. अब यहाँ पर देखिए, इतने सारे म्यू जीरो अंश में दिए गए हैं तो यहाँ पर हर से ये वैल्यू कैंसिल हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से h के टर्म को भी हम कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ से i की वैल्यू हो जाएगी i is equal to, यहाँ पर देखिए म्यू आर माइनस वन और इंटू हम h लिख देंगे और ये यहाँ पर i की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसी फार्मूले की सहायता से हम i की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए म्यू आर दिया गया है। म्यू आर क्या है? म्यू आर यहाँ पर आपेक्षित पारगम्यता है और इसकी वैल्यू यहाँ पर एक हजार दी गई है, इसे हम लिख देंगे माइनस वन। अब यहाँ पर h दिया गया है, h की वैल्यू कितनी है? इसका मान 250 दिया गया है, तो यहाँ पर हम 250 से गुणा कर देंगे और ये यहाँ पर I की वैल्यू हो जाएगी। अब इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए 1000 से हम एक को घटाएंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 999 और इसमें हम 250 से गुणा कर देंगे और ये यहाँ पर I की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर 999 में हमें 250 से गुणा करनी है तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? देखिए इसकी वैल्यू हो जाएगी दो लाख उनचास हजार सात सौ पचास और ये यहाँ पर I की वैल्यू हो जाएगी। अब इसे हम थोड़ा सा रीअरेंज करके भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से देखिए रीअरेंज करने के लिए दशमलव को हम 24 के बाद लगा देंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी चौबीस दशमलव नौ सात और यहाँ पर हम गुणा कर देंगे 10 की घात चार से और इसका मात्रक क्या होगा? तो इसका मात्रक एम्पियर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए चौबीस दशमलव नौ सात लिखा हुआ है, इसका मान लगभग 25 के बराबर है। तो यहाँ से I की वैल्यू हो जाएगी I is equal to पच्चीस गुणे दस की घात चार और इसका मात्रक एम्पियर हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर धारा की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। अब प्रश्न में हमसे पूछा क्या जा रहा है? तो प्रश्न में हमसे ये पूछा जा रहा है कि चुंबकीय आघूर्ण का मान ज्ञात कीजिए। तो चुंबकीय आघूर्ण का मान हम कैसे ज्ञात करेंगे? इसे हम इसी फार्मूले की सहायता से ज्ञात करेंगे, यानी m is equal to I into V। यहाँ पर इस फार्मूला इस्तेमाल करेंगे और इसी फार्मूले से हम वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो I की वैल्यू कितनी है? इसका मान अभी हमने कैलकुलेट किया है पच्चीस गुणे दस की घात चार।
और V की वैल्यू कितनी है? तो यहाँ पर देखिए V की वैल्यू दी गई है 10 की घात पाँच मीटर क्यूब और ये यहाँ पर m की वैल्यू हो जाएगी। अब इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 2.5 point five into ten raise power five और यहाँ पर हम गुणा कर देंगे 10 की घात पाँच से। अब यहाँ पर देखिए इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से m की वैल्यू हो जाएगी 2.5 point five into ten raise power ten और इसका मात्रक क्या होगा? तो देखिए इसका मात्रक हो जाएगा एम्पियर इंटू मीटर स्क्वायर। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने चुंबकीय आघूर्ण की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि एक छोटे चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण 1.6 एम्पियर मीटर स्क्वायर है। इसे चुंबकीय याम्योत्तर में उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर करके रखा गया है। उदासीन बिंदु चुंबक के केंद्र से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर मिलता है। पृथ्वी के क्षैतिज चुंबकीय क्षेत्र H की गणना कीजिए, यानी यहाँ पर क्षैतिज घटक पर जो चुंबकीय क्षेत्र है उसकी गणना करनी है। इसके पश्चात कह रहा है कि यदि चुंबक को उलट दिया जाए जिससे उसका उत्तरी ध्रुव उत्तर की ओर हो जाए तो उदासीन बिंदु की स्थिति ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर देखिए, अगर चुंबक उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर रखा गया है तो इसका जो उदासीन बिंदु होगा वह अक्षीय रेखा की सीध में होगा। अब यहाँ पर जो चुंबक की साइज है वह छोटी दी गई है, तो यहाँ पर अगर चुंबक की साइज छोटी दी गई है तो चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना होगा? इसके लिए फार्मूला हो जाएगा B is equal to mu zero upon four pi into two M upon R cube. M क्या है? एम यहाँ पर चुंबकीय आघूर्ण है। आर क्या है? तो देखिए चुंबक के केंद्रीय बिंदु से यानी ओ बिंदु से उस बिंदु के बीच की दूरी है जहां पर हमें B की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, यानी चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो B की वैल्यू है इसका मान H के बराबर है। क्यों बराबर होगा? क्योंकि यहाँ पर देखिए उदासीन बिंदु पर जो चुंबकीय क्षेत्र होगा यानी जो B की वैल्यू होगा इसका मान पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक के बराबर होगा। तो इस प्रकार से हम B की वैल्यू को H के बराबर रख देंगे। तो यहाँ पर जो फार्मूला है ये फार्मूला H के बराबर भी हो जाएगा। तो यहाँ से H की वैल्यू हो जाएगी mu zero upon four pi into two M upon R cube. अब यहाँ पर देखिए प्रश्न में क्या क्या चीजें दी गई हैं, इसे सबसे पहले हम नोट करेंगे। तो m की वैल्यू दी गई है यानी चुंबकीय आघूर्ण का मान दिया गया है और m की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी 1.6 एम्पियर मीटर स्क्वायर। इस वैल्यू को हम नोट कर लेंगे। इसके पश्चात यहाँ पर r की वैल्यू दी गई है और इसका मान दिया गया है 20 सेंटीमीटर। इस वैल्यू को भी हम यहाँ पर नोट कर लेंगे। अब सेंटीमीटर को हम मीटर में परिवर्तित करेंगे तो यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी 0.20 मीटर। अब यहाँ पर ये दोनों वैल्यूज मिल गई हैं और इन्हीं वैल्यूज को हम इसी फार्मूले में पुट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से h की वैल्यू हो जाएगी mu zero upon four pi, ये एक नियतांक है और इसकी वैल्यू होती है दस की घात माइनस सात। अब यहाँ पर देखिए दो को हम ऐसे उतार देंगे और m की वैल्यू कितनी होगी, इसका मान हो जाएगा 1.6 बटे आर क्यूब. तो यहाँ से हम वैल्यू लिख देंगे 0.20 का होल क्यूब। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर दो का एक दशमलव छह में गुणा किया गया है तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 3.2 और यहाँ पर हम गुणा कर देंगे दस की घात माइनस सात से और बटे में यहाँ पर 0.20 का क्यूब किया गया है तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 0.008। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से h की वैल्यू हो जाएगी, देखिए यहाँ पर 3.2 में 0.008 से हम भाग देंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 400 और यहाँ पर हम 10 की घात माइनस सात से गुणा कर देंगे। अब इसे हम थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे तो यहाँ से h की वैल्यू हो जाएगी चार गुणे दस की घात दो गुणे दस की घात माइनस सात। अब यहाँ पर देखिए, इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से h की वैल्यू हो जाएगी h is equal to, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है दस की घात दो गुणे दस की घात माइनस सात, तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी चार गुणे दस की घात माइनस पाँच। तो यहाँ पर इसको हमने h की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया और यहाँ से इसका मात्रक क्या होगा, तो देखिए जो इसका मात्रक होगा वह हो जाएगा न्यूटन प्रति एम्पियर इंटू मीटर। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने h की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम प्रश्न के सेकंड पार्ट को हल करेंगे। देखिए सेकंड पार्ट यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर कहा जा रहा है कि यदि चुंबक को उलट दिया जाए जिससे उसका उत्तरी ध्रुव उत्तर की ओर हो जाए तो उदासीन बिंदु की स्थिति ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए, चुंबक को उलट दिया गया है और उसका उत्तरी ध्रुव उत्तर की ओर हो जाएगा, तो इस कंडीशन में जो इसका उदासीन बिंदु होगा वह निरक्षीय बिंदु पर प्राप्त होगा, निरक्षीय स्थिति में प्राप्त होगा। जैसे उदाहरण के लिए अगर चुंबक की स्थिति इस तरफ है तो इसकी निरक्षीय स्थिति किधर होगी, इस डायरेक्शन में हो जाएगी। तो इस प्रकार से जो उदासीन बिंदु होगा उसकी स्थिति निरक्षीय निरक्षीय अक्ष पर हो जाएगी। तो यहाँ से h की वैल्यू क्या होगी, यानी क्षैतिज घटक पर चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा। देखिए इसके लिए फार्मूला हो जाएगा h is equal to mu zero upon four pi into M upon R cube. और इसी फार्मूले की सहायता से हम यहाँ पर वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ पर पूछा क्या जा रहा है, उदासीन बिंदु की स्थिति पूछ रहा है, यानी आर क्यूब का मान हमें कैलकुलेट करना है। तो इस फार्मूले की सहायता से जो आर क्यूब की वैल्यू होगी उसका मान हो जाएगा mu zero upon four pi into M upon H. अब यहाँ पर ये फार्मूला मिल गया और इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। चलिए पुट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए mu zero upon four pi की वैल्यू होती है दस की घात माइनस सात, इस वैल्यू को उतार देंगे। एम की वैल्यू कितनी है, देखिए एम चुंबकीय आघूर्ण है और इसका मान दिया गया है 1.6, इस वैल्यू को नोट कर लेंगे। एच की वैल्यू हमने अभी कैलकुलेट की है चार गुणे दस की घात माइनस पांच और ये यहाँ पर आर क्यूब की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर 1.6 में हमें चार से भाग देनी है, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी 0.4 और यहाँ पर हम 10 की घात माइनस सात से गुणा कर देंगे। और यहाँ पर देखिए हर में 10 की घात माइनस पाँच लिखा है, इसे जब हम अंश में लेके जाएंगे तो इसका वैल्यू हो जाएगा दस की घात प्लस पाँच और ये यहाँ पर आर क्यूब की वैल्यू हो जाएगी।
अब यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से आर क्यूब की वैल्यू हो जाएगी 0.4 point four into ten raise power minus two. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से आर क्यूब की वैल्यू हो जाएगी four into ten raise power minus three और इसका मात्रक क्या होगा? तो देखिए, इसका मात्रक यहाँ पर मीटर क्यूब प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, इसे हम सेंटीमीटर क्यूब में भी परिवर्तित कर सकते हैं। किस प्रकार से परिवर्तित करेंगे? तो देखिए, यहाँ पर अगर इस वैल्यू को सेंटीमीटर क्यूब में परिवर्तित करेंगे तो यहाँ से आर क्यूब की वैल्यू हो जाएगी चार गुणे दस की घात माइनस तीन गुणे दस की घात छह और ये यहाँ पर सेंटीमीटर क्यूब में परिवर्तित हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से आर क्यूब की वैल्यू हो जाएगी चार गुणे दस की घात तीन और ये सेंटीमीटर क्यूब हो गया। तो यहाँ से आर क्यूब की वैल्यू हो जाएगी चार हज़ार सेंटीमीटर क्यूब। अब यहाँ पर हमें कैलकुलेट क्या करना है? तो उदासीन बिंदु की स्थिति को कैलकुलेट करना है, यानी आर का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से आर की वैल्यू हो जाएगी, यहाँ पर हम इसका घनमूल ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर हम घनमूल लगाएँगे चार हज़ार का, और ये यहाँ पर मान हो जाएगा सेंटीमीटर में। अब यहाँ पर इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो देखिए आर की वैल्यू हो जाएगी लगभग 16 सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने उदासीन बिंदु की स्थिति को कैलकुलेट कर लिया और इसका मान हो जाएगा r is equal to sixteen centimetre. अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि दो छोटे चुंबक जो क्षैतिज हैं तथा चुंबकीय याम्योत्तर के लंबवत हैं, इस प्रकार रखे जाते हैं कि उनके उत्तरी ध्रुव एक दिक सूचक सुई से क्रमशः 30 सेंटीमीटर पूर्व तथा 20 सेंटीमीटर पश्चिम की ओर हैं। यदि सुई में कोई विक्षेप ना हो रहा हो तो चुंबकीय आघूर्णों की तुलना कीजिए। अब यहाँ पर देखिए दो कंडीशन दिए गए हैं और दोनों कंडीशनों के दो चुंबकीय आघूर्ण होंगे और इन्हीं की हमें तुलना करनी है। तो यहाँ पर देखिए जो दिक सूचक सुई सी है दोनों छोटे चुंबकों के अक्षीय रेखा पर हैं। तो इस कंडीशन में जो पहला चुंबकीय आघूर्ण होगा यानी जो B1 की वैल्यू हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी mu zero upon four pi into two M one upon R one cube. अब यहाँ पर देखिए दूसरे कंडीशन में जो चुंबकीय क्षेत्र की वैल्यू है इसका मान हो जाएगा mu zero upon four pi into two M two upon R two cube. देखिए यहाँ पर एम वन होगा और यहाँ पर एम टू हो जाएगा और इस प्रकार से यहाँ पर दोनों कंडीशन के लिए जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है इसकी वैल्यू को हम यहाँ पर कैलकुलेट कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए इस फार्मूले में सभी मान को हम पुट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए mu zero upon four pi एक कांस्टेंट होता है, तो यहाँ पर इस वैल्यू को ऐसे ही उतार देंगे, mu zero upon four pi हो जाएगा। यहाँ पर टू एम वन इसे हम ऐसे लिख देंगे और आर वन की वैल्यू क्या लिखेंगे, देखिए आर वन की वैल्यू को हम यहाँ पर 30 सेंटीमीटर लिख देंगे।
अब इस 30 सेंटीमीटर की वैल्यू को हमें मीटर में परिवर्तित करके लिखना है, तो यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी 0.30 और इसका हम क्यूब कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी mu zero upon four pi into two M two, इसको हम ऐसे उतार देंगे और बटे में आर टू क्यूब लिखा हुआ है तो आर टू की वैल्यू यहाँ पर दी गई है 20 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर इसे जब मीटर में परिवर्तित करेंगे तो इसका मान हो जाएगा 0.20 और इसका हम घन कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए प्रश्न में ये कहा जा रहा है कि यदि सुई में कोई विक्षेप ना हो रहा हो, तो अगर सुई में कोई विक्षेप नहीं होगा तो जो B1 की वैल्यू होगी इसका मान B2 के बराबर हो जाएगा, क्योंकि जो दोनों चुंबकीय क्षेत्र होंगे इनकी वैल्यू जब तक आपस में बराबर नहीं होगी तब तक सुई में कोई विक्षेप नहीं होगा। तो इस प्रकार से B1 की वैल्यू B2 के बराबर हो जाएगी। तो यहाँ पर हम इस वैल्यू को बराबर कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए इस समीकरण को इस समीकरण के बराबर हम लिख देंगे, पुट कर देंगे। तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी mu zero upon four pi into two M one upon zero point three zero का हम होल क्यूब कर देंगे और इसका मान बराबर हो जाएगा mu zero upon four pi के into two M two upon zero point two zero का हम होल क्यूब कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए कुछ कैंसिल हो रहा है, mu zero upon four pi, mu zero upon four pi cancel हो गया, टू से टू की वैल्यू कैंसिल हो जाएगी और यहाँ से हमें मान प्राप्त हो जाएगा। देखिए यहाँ से हमें वैल्यू प्राप्त हो जाएगी M one upon zero point three zero का हम क्यूब कर देंगे और इसका मान किसके बराबर होगा, M two upon zero point two zero का हम क्यूब कर देंगे। देखिए यहाँ पर हम एम वन लिखेंगे और इस मान को हम आपस में बराबर कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए प्रश्न में पूछा क्या जा रहा है, तो प्रश्न में हमसे यही पूछ रहा है कि चुंबकीय आघूर्णों की तुलना कीजिए, यानी m1 और m2 इन दोनों का हमें अनुपात ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से m1 अपॉन एम टू की वैल्यू हो जाएगी, देखिए यहाँ पर हम लिख देंगे 0.30, इसका हम क्यूब कर देंगे और बटे में हम लिख देंगे 0.20 और इसका हम क्यूब कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 0.30 बटे में हम लिख देंगे 0.20 और इसका हम होल क्यूब कर देंगे और ये यहाँ पर m1 अपॉन एम टू की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर क्या वैल्यू प्राप्त होगी, देखिए यहाँ से m1 अपॉन एम टू की वैल्यू हो जाएगी m1 upon m two is equal to, देखिए यहाँ पर ये दशमलव और ये दशमलव कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर देखिए ये जीरो और ये जीरो भी कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर तीन का क्यूब दिया गया है, इसका मान हो जाएगा सत्ताईस और दो का क्यूब हो जाएगा यहाँ पर आठ। तो इस प्रकार से यहाँ पर m1 अनुपाते m2 की वैल्यू हो जाएगी सत्ताईस अनुपाते आठ। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने जो चुंबकीय आघूर्ण है इनकी वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया और इनकी हमने तुलना भी कर ली।